स्वास्थ और संदरी के वीडियोज को देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर ले और बगल के बेल आइकल को क्लिक कर देख ताकि हमारे आने वाली वीडियोज की अपडेट्स आपको मिलती रहे स्वास्थ और संदरी में आपका एक बर फिर से स्वागत हैं आज हम इस वीडियो में बात करेंगे बालों में शिका काई पाउडर के साथ नारियल तिल यानि कोकोनट अईल लगाने के कुछ पहतरीन फैदों के बारे में शिका काई पाउडर और नारियल तिल दोनों ही बालो के लिए काफी फायदे मन माने जाते हैं शिका काई पाउडर एक नैश्रल इंग्रिडियन्ट से जो बालों की कई समस्याओं को बड़े ही आसानी से दूर करने में मदद करता है शिका काई पाउडर हेर फॉलिकल्स को क्लीन कर बालों को सॉफ्ट और शैनिंग बनाता है शि शिका काई पाउडर का इस्तमाल बालों में करने से आसा में बालों का बगना बंद हो जाता है साती पके हुए बाल धीरे धीरे काले होने लगते हैं इसके साथ ही बालों को लंबा घना वा मजबूत बनाने के लिए नारियल तिल यानि कोकोनट ओइल का इस्तमाल काफी इसके बारे में जाने के लिए बने इस वीडियो के साथ इसके लिए एक बॉल में दो चमच शिकाकाई पाउडर ले ले इसके बाद इसमें दो चमच नारियल तिल डाल कर अच्छे से मिक्स कर ले जब यह अच्छे से मिक्स हो जाए तब इसे हेड डैब रश की मदद से अपने पूरे बालो में अच्छे से लगा ले एक से दो घंटे से अपने बालो में लगा रहने दे फिर माइल या हर्वल शेंपू से बाल धो ले वीक में 2-3 दिन इस पैक का इस्तमाल करने से बहतर जल तेखने को मिलते हैं शिका काई पाउडर और नारियल तिल से बना पैक बालो के लिए काफी फायद मन माने जाते हैं नियमित इस पैक का इस्तेमाल करने से बालों से जुरी समस्याओं को दूर करने में मदद मिलती हैं साथी बाल तेजे से बढ़ने लगते हैं तो फिर आज आपने इस वीडियो में बालों में शिका काई पाउडर के साथ नारियल दे यानि कोकोनट ओइल लगाने के कुछ बहतर इन फायदों के बारे में जाने आशा है आपको हमारे ये वीडियो आवशे ही पसंद आया होगा हमारे नए नए स्वास्तिय और सौंदरी संबंदी जानकारियों को पानी के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर ले तो था हमारी वीडियो पसंद आई वीडियो से लाइक और शेर जरूर करें ताकि इसी तरह हम नए नए जानकारियां आप तक पहुचाते रहें धन्यवाद